मुल्तान टेस्ट को खत्म हुए 24 से ज्यादा घंटे हो चुके हैं और इस दौरान इंडिया का न्यूजीलैंड सीरीज के लिए स्क्वाड भी अनाउंस हो गया। लेकिन आपको पता है सोशल मीडिया पे अभी भी चर्चा किसकी है? ना इंडिया के स्क्वाड की है, ना न्यूजीलैंड सीरीज की है, किसी की नहीं है। अगर अभी भी चर्चा है तो Pakistan टीम की है, क्योंकि चाहे Pakistan के फैंस हों, इंडिया के फैंस हों या किसी भी टीम के फैंस हों, अभी तक किसी को यकीन नहीं हो रहा कि Pakistan की टीम मुल्तान टेस्ट कैसे हार गई। और अब अगर Pakistan टीम की हालत की बात करें, उनकी पोजीशनिंग की बात करें, तो WTC points table में Pakistan की टीम 9 नंबर पे पहुंच चुकी है। हाँ, मतलब WTC में 9 ही टीम्स हिस्सा ले रही हैं, 9वें नंबर पे Pakistan टीम है। आप आईसीसी रैंकिंग्स देख रहे हैं तो नंबर 8 पे Pakistan की टीम है। 1331 दिन, 1331 दिन हो चुके हैं Pakistan की टीम अपने घर पर एक भी Test match नहीं जीत पाई। और काफी हैरान करने वाली बातें हैं ये सब, क्योंकि Pakistan की टीम कोई बहुत खराब टीम नहीं है। अभी कुछ समय पहले तक Pakistan की टीम दुनिया की सबसे मजबूत टीम हुआ करती थी, लेकिन आज नतीजा ये है कि आप WTC देख लें, आप रैंकिंग्स देख लें, कहीं भी आपको Pakistan का नाम टॉप पर नजर नहीं आएगा। खैर टॉप पर छोड़ दीजिए, अब तो बॉटम पे आने की नौबत आ गई है, क्योंकि मुल्तान Test match में Pakistan इंग्लैंड के अगेंस्ट 556 रन बनाने के बावजूद एक इनिंग से हार गई। आज तक टेस्ट हिस्ट्री में ऐसा कभी भी नहीं हुआ था कि एक टीम अपने घर पर खेलती है, पहली इनिंग्स में 550 बना देती है, लेकिन फिर भी जब मैच का नतीजा आता है तो एक पारी और 47 रन से Pakistan की टीम ये मैच हार जाती है। एक साल की Test cricket हिस्ट्री में ऐसा पहली बार हुआ है। और इंग्लैंड वो टीम बनी है जिसने पहली इनिंग्स में 500 रन कंसीड किए, फिर भी एक पारी से मैच जीत गई। सोचिए पिछले 3 साल में Pakistan की टीम किस सिचुएशन में आ चुकी है। सबसे पहले आप ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट एक टेस्ट सीरीज आ रहे थे, ये तो ऑस्ट्रेलिया के घर में था। आप अपने घर पर इंग्लैंड के अगेंस्ट एक टी ट्वेंटी सीरीज आ रहे, उसके बाद आप इंग्लैंड के ही अगेंस्ट एक टेस्ट सीरीज हार चुके हैं। आप न्यूजीलैंड के अगेंस्ट एक सी टीम आई थी, बच्चों वाली टीम, एक भी बड़ा प्लेयर नहीं था, आप सिर्फ ड्रॉ कर पाए थे उस सीरीज को। ओडीआई सीरीज न्यूजीलैंड के अगेंस्ट आप वो भी हार गए थे। टेस्ट सीरीज बांग्लादेश के अगेंस्ट अभी कुछ दिन पहले की बात है, आप वो भी हार गए थे। और दोबारा से इंग्लैंड के अगेंस्ट आप एक और टेस्ट सीरीज हार चुके। 1331 दिन आप अपने घर पर एक टेस्ट सीरीज नहीं जीत पाए। सोचिए, जब भी कोई ये बात कहता है कि इंडिया अपने घर पे बड़ा अच्छा क्रिकेट खेलती है, लगभग 4000 से ज्यादा दिन हो चुके हैं कोई भी टीम इंडिया को उनके घर पे आके नहीं हरा पाई, 12 साल हो चुके हैं। तो लोग बड़ा लाइटली लेते हैं इस बात को। लोग कहते हैं यार अपने घर पे जीतना कौन सी बड़ी बात है, ऑस्ट्रेलिया अच्छा खेलती है, इंग्लैंड अच्छा खेलती है, सब अच्छा खेलते हैं यार, कौन सी बड़ी बात है, घर पे कोई भी जीत सकता है, आपकी कंडीशंस होती हैं। तो Pakistan को देखिए, 1331 दिन भाई बहुत लंबा गैप होता है और आप एक टेस्ट सीरीज नहीं जीत पा रहे, सोचिए। और Pakistan बड़े बड़े रिकॉर्ड्स बना चुकी है, 50 साल में ऐसा पहली बार हुआ, Test cricket हिस्ट्री में ऐसा पहली बार हुआ जब Pakistan की टीम 11 मैचेस हो चुके हैं, घर पे मैच ही नहीं जीत पा रही।
इस समय 2022 से 2024 की बात करें तो Pakistan की टीम 11 मैच से विनलेस है, सात मैच हारे हैं और चार मैच ड्रॉ हुए हैं। इससे पहले उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था, उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर 1975 तक Pakistan की टीम 11 मैच हारी थी। हाँ, मतलब हारी एक मैच थी, 10 मैच ड्रॉ हुए थे, लेकिन 11 मैच के अंदर एक भी मैच नहीं जीत पाई थी। सिर्फ Pakistan के साथ हो रहा है। उन्नीस सौ उनहत्तर की बात है। कितने साल बदल चुके हैं, कितनी टीमें बदल चुकी हैं, कितने प्लेयर्स बदल चुके हैं, लेकिन जब दोबारा हुआ तो Pakistan के साथ। मुल्तान Test match हर मायने में हिस्टोरिकल Test match था, चाहे जो रूट की पारी हो, हैरी ब्रुक की पारी हो या फिर किसी भी प्लेयर की पारी हो। लेकिन एक और मायने में हिस्टोरिकल इसलिए था क्योंकि पहली पारी में साढ़े पांच सौ बनाने के बाद भी आप एक इनिंग से ये मैच हार गए। कितनी हैरानी की बात है। और सबसे बड़ी डिफीट थी ये। हाईएस्ट टीम टोटल की बात करें, मतलब पांच सौ छप्पन बनाए Pakistan ने, फिर भी एक पारी और सैंतालीस रन से हार गए। इससे पहले पता है आपको आयरलैंड के साथ हुआ था, श्रीलंका के अगेंस्ट चार सौ बानवे बनाए थे फर्स्ट इनिंग्स में, फिर भी एक पारी और दस रन से हार गए थे। इंग्लैंड के साथ हुआ था 2016 में, जब पहली इनिंग्स में 477 बनाए, फिर भी एक पारी और पिचहत्तर रन से हार गए। लेकिन Pakistan का नाम इस लिस्ट में टॉप पर आ चुका है। और मैंने आपसे दूसरे ही दिन कहा था, मैं बार बार यह बात कहता हूं, मैंने आपसे दूसरे दिन ही कहा था कि जो रावलपिंडी में हुआ था वो मुल्तान में भी हो सकता है। Pakistan की दिक्कत यह है, आप फ्लैट पिच बनाते हैं, पहली इनिंग्स में रन बना देते हैं, लेकिन दूसरी टीम आपसे अच्छा खेलती है, आपसे ज्यादा रन बनाती है, और तीसरी इनिंग में आप कोलैप्स कर जाते हैं, जो कि मुल्तान में भी हुआ, जो रावलपिंडी में भी हुआ, और हो सकता है कि आने वाले मैचेस में भी होगा। Pakistan की टीम को इस टाइम कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है। आपने सिलेक्टर बदल दिया, नेशनल सिलेक्टर अलीम दार बन चुके हैं, कप्तान Shan Masood बदले गए थे, सारे मैच हारते जा रहे हैं, हो सकता है वो भी आने वाले समय में बदल जाए। बाबर आजम ने छोड़ ही दिया सारे फॉर्मेट से कप्तानी। तो इन शॉर्ट इस टाइम किसी को नहीं पता कि Pakistan cricket किस दिशा में जा रहा है। इस मैच की बात करें तो Pakistan फर्स्ट इनिंग्स में पांच सौ छप्पन बनाती है, Shan Masood डेढ़ सौ बनाते हैं, अब्दुल्ला शफीक एक सौ दो बनाते हैं, आगा सलमान एक सौ चार बनाते हैं। इंग्लैंड की टीम आती है बेसबॉल लेकर और आठ सौ तेईस बना देती है, सिर्फ सात विकेट गिरते हैं, डिक्लेयर हो जाता है। हैरी ब्रुक तीन सौ सत्रह बनाते हैं, जो रूट दो सौ बासठ बनाते हैं, और तीसरी इनिंग्स में Pakistan की टीम सिर्फ दो सौ बाईस बॉल आउट हो जाती है, दो सौ बीस पे। आगा सलमान तिरसठ रन बनाते हैं, आमिर जमाल पचपन पे नॉट आउट रहते हैं, लेकिन कोई भी खिलाड़ी ना खड़ा रह पाता है, ना रन्स बना पाता है, सब आउट हो जाते हैं। और नतीजा यह है कि मुल्तान Test match अब सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा, क्योंकि इंग्लैंड की टीम टेस्ट हिस्ट्री की पहली टीम बन गई है जिसने पहली इनिंग्स में पांच सौ का सीड करने के बाद भी एक पारी से इस मैच को जीत लिया। आखिर में जाते जाते वही सवाल जो सोशल मीडिया पे सब जगह चल रहा है कि Pakistan के डाउनफॉल के पीछे क्या वजह, क्या बाबर आजम, Shan Masood की कैप्टनसी, मैनेजमेंट या बदलती हुई टीम? आपको क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर।